वी थ्री न्यूज इंडिया खबर नजरिया और असर के साथ भारत आज अपना बहतरवां गर्णतंतर दिवस मना रहा है आप सभी को उसकी बहुत बहुत मुबारत लेकिन आजी के दिन एक बहुत ही शरमना घटना अभी चल रही है लाल किले पर आईटियों पर और दिली के ऐसे कई जगा पे जहां पे किसान बेकाबू हो चुके हैं पुलिस की बारकेडिंग तोड़ दी है पुलिस लाचार है और किसान हर तरह हर तरव जहां अपनी मर्जी आती है वहां पे जा रहे हैं घूम रहे हैं आरजकता फरा रहे हैं और पुलिस मौन बैठी हैं क्रिशी कानून के खिलाफ पिछले दो महीनों में आदोलन कर रहे किसान दिल्ली में ट्रेक्टर ट्रॉली निकाल रहे हैं सिंगू, टीक्री और गाजी प्रॉडर पर किसान पुलिस की बैरकेटिंग तोड़ का दिल्ली के सीमा में दाखिल हो गए उसके साथ साथी आईटियो पर काफी बवाल मचा हुआ है किसानों के पत्थराव के बाद कई पुलिस कर भी घायल हो गए हैं किसानों के खिलाव ट्रेक्टर, ट्रॉली, डिकाल रहे किसान लाल किला पहुंच गे किसानों ने लाल किले पर जंडा फैराया किसानों के विरोध परदर्शन के बाद दिर्शाद गार्डन में ड्यूटी पर दिल्ली पुलिस का एक जवान बेहोश होकर गिर पड़ा किसान अंदोलन से जुड़े बड़े बड़े नेताओं के बियान आ रहे हैं उन्होंने कहा कि हमने परदर्शन कारी किसानों को तैशुदर रूट पे ही जाने के लिए बोला है अभी अभी हमारे सूत्र बता रहे हैं कि सिंगू बॉर्डर से किसान निकल चुके हैं मौजबूर रास्ते से वो भी लाल किला पहुंचना चाते हैं अब आप ये बताईए अगर ऐसी स्थिती होगी तो कब ये वापिस लोटेंगे क्या स्थिती होगी दिल्ली की आने वले दो दिनों में बुरारी के रास्ते में कंक्रीट की बैर्केटिंग खटाने के लिए किसान क्रेन भी साथ लेकर चल रहे हैं दिल्ली पुलिस आइटियो इलाके में किसान प्रदाशनकारी को नियंतर करने के लिए आनसू गैस का इस्तेमाल कर रही है प्रदाशनकारियों ने पुलिस हमला किया तो पुलिस ने लाठी चार्ट कर उन्हें खदेड दिया इससे कई पुलिस कर्मी भी घायल हो गए हैं तो देखा आपने एक जगा एक ट्रैक्टर पलट गया और एक किसान की मौत हो गई कई जगा आसू गैस में परिशान होकर किसान इदर उदर दौड रहे हैं लेकिन क्या ये आज के गंतंतर दिवस के लिए ठीक है कैमरामेन रजनीश के साथ मैं दवेंदर चोपडा वी थी न्यूस पर